हलो भाई लोग वल्कम बेक टो मैं चैनल तो अभी बुर्ज खलीफा देखकर हम वापस आ रहे हैं और अभी इसकी एक्साइट्मेंट कम ना हो तो हमने डिसाइट किया है कि यहां पर पास में एक स्काइव आप्जरवेटरी है उसको देखा जाए जो लोग नए हैं तो मेरे पिछले व्लोग को देख सकते हैं जिसमें हमने बुर्ज खलीफा को कवर किया है उसका लिंक में इस वीडियो के एंड में दे दूंगा तो यह जो स्काइव आपसरवेटरी है यह 52 और 53 फ्लोर पर है ट्विन एड्रस स्काइवीव होटल और सबसे बात ही है कि यह जो एड् 52 फ्लोर तक पहुचाने के लिए वो कितनी फास्त है और हमारे तो कानी पॉप होने लगे थे जैसे कि फ्लाइट में फील होता है से हमारे काने आपर बजने लगे थे 52 फ्लोर पर पहुचने के बाद हमको बुर्ज खलीफा का फिर से अमेजिंग व्यू मिला और आसपास की क्लास पे चलने का मेरी तो हाला तरी टाइट थी हिम्मत कर लिए उपर आने की तो करके दिखाएंगे हां भई हां खैर चलते चलते नीचे देखते हुए मुझे तो चक्करी आने लग गए पाई लाइंड कर आदर पाई मेरे तो हिम्मत करके ग्लास के उपर बैट भी गए यह भी ज़रूरी है क्योंकि ऐसा मौका फिर का मिलेगा उनको दुबई माल के बाहर बने इस वाटर फांटुइंग को भी देखने का मौका मिल गए तो हमने जूम करके देखा बहुत मस लग रहा था यार अखिर कर 15 मिनिट के वेट के बाद हमको 5 सेकिंड की ए ग्लास स्ला करना भी था जिसमें ऑप्शन था पिजा का और पास्ता का क्योंकि हम वेजटेरियन है तो हमने आप्ट किया मारगरी तब पिज़ा और इसके साथ हमको मिल गया था मेरेंड और पैप्सी के कैन पर यह पिज़ा इतना कड़क था कि मेरा पूरा पूरा मूँ चल गया दूब अच्छा खाने का तो हमने चूज किया कि हम चलते हैं दुबई मौल में आपको दो अच्छे इंडियन डिशिस के ऑप्शन मिल जाते हैं यह दुबई मौल इतना बड़ा है कि आपको पूरा दिन लग जाता है इसको पूरा कवर करने के लिए और शायद आप पूरा कवर भी ना कर पाओ तो इसमें मौल्टिबल थीम्स हैं तो हम अभी जहां गुम रहे हैं यह है गोल्ड सूख जो आपका गोल्ड मार्केट है बेसिकली दुबई का उसकी थीम्पे बेस्ट यहां पर आपको देखेग तो यह जीज यह डाइनसार का फॉसिल तक ले आ है अंदर अब यह दुनिया का सबसे बड़ा मौल है तो हम इतना तो एकस्पेक्ट कर सकते हैं एक डाइनसार मौल के अंदर पर इस मौल के अंदर बहुत सारे स्कल्प्चर्स बहुत अच्छे चीज़ देखने को मिल सकती है अच्छा यह जो वाटरफॉल है इसके अंदर जिसमें आपको दिखेंगे कि बहुत सारे लोग डाइब करते हैं यह नजर आएंगे आपको यह एक इल्लूजन वाटरफॉल है अगर आप किसी एक स्टेचो पर ध्यान देंगे तो बाकी की स्टेचो अपने यहां गाय बचा झाल झाल झाल